India News Haryana, अपनी बोली अपना चैनल।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का India News Haryana पर। मैं हूं Rajeev Raghunandan. प्रदेश का चुनावी पारा तेजी से चढ़ रहा है, जैसे जैसे 10 तारीख करीब आ रही है। नरेंद्र मोदी ने गोहाना और चंडीगढ़ में आज हुंकार भरी। उधर मुख्यमंत्री हुड्डा ने कुरुक्षेत्र से Congress के उम्मीदवार नवीन जिंदल के लिए रोड शो किए। इस सब के अलावा अरविंद केजरीवाल ने भी नरवाना, उचाना और कैथल समेत कई इलाकों में रोड शो के जरिए आम आदमी पार्टी के प्रत्याशियों का प्रचार किया। ऐसे में शनिवार का दिन राजनीतिक सरगर्मियों से भरपूर रहा। नरेंद्र मोदी ने गोहाना की रैली में कई गंभीर सवाल उठाए। उधर केजरीवाल के निशाने पर नरेंद्र मोदी और हुड्डा सरकार दोनों थे। केजरीवाल के मुताबिक नरेंद्र मोदी की लहर है तो उन्हें दो जगह से चुनाव लड़ने की जरूरत क्यों पड़ रही है? आज की बड़ी बहस में सवाल यह भी रखेंगे कि बीजेपी ज्वाइन करने वाले कुछ नेताओं पर बवाल क्यों हो जाता है? क्या बीजेपी में फैसले बिना सोच विचार किए जल्दबाजी में किए जा रहे हैं और फिर फैसले को पलट दिया जाता है? जेडीयू के बागी नेता साबिर अली के आ, साबिर अली के मामले में भी बीजेपी ने पुरानी चूक दोहराई है। इसके अलावा आज की बड़ी बहस में सवाल यह भी होगा कि बीजेपी के विरोध के बावजूद शिरोमणि अकाली दल क्यों इनेलो के लिए प्रचार कर रहा है? पिछले दिनों शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल ने हिसार से इनेलो के उम्मीदवार दुष्यंत चौटाला का पर्चा भरवाया था और अब सुखबीर बादल इनेलो प्रत्याशियों के लिए चुनाव प्रचार भी करने जा रहे हैं। बावजूद इसके कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रामविलास शर्मा और हज का अध्यक्ष कुलदीप बिश्नोई इस पूरे प्रकरण पर विरोध जता चुके हैं, जता भी रहे हैं और यह कह चुके हैं कि यह मामला उन्होंने आला कमान की जानकारी में लाया है। इस सब के अलावा आज की बड़ी बहस में यह सवाल भी उठेगा कि क्या नेताओं के रोड शो जनता पर कोई असर छोड़ पा रहे हैं। आज की बड़ी बहस में हमेशा की तरह एक खास पैनल हमारे साथ होगा। इन तमाम सवालों पर चर्चा करने के लिए आप India News Haryana पर बड़ी बहस के साथ बने रहें। और सवाल नंबर एक देखिए जो आज बड़ी बहस का हिस्सा है, नरेंद्र मोदी के भाषण क्या प्रदेश में असर छोड़ पाए हैं? आज दो जगह हरियाणा में नरेंद्र मोदी पहुंचे थे। गोहाना में आज उनकी चुनावी रैली थी, चंडीगढ़ में उन्होंने एक रैली को संबोधित किया।
Congress पार्टी को निशाने पर लिया। उन्होंने ये कहा कि जितना वो गुजरात को जानते हैं उतना ही वो हरियाणा को भी जानते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने हरियाणा का नमक खाया है। सवाल यह है जो हमने कल भी उठाया था कि क्या नरेंद्र मोदी की रैलियों के बाद, क्योंकि ये चुनावी रैली का पहला चरण है, इसके बाद दो चरणों में और नरेंद्र मोदी की रैलियां हरियाणा में होनी है, क्या चुनावी फिजा बीजेपी के लिए बदलेगी? और इसी से जुड़ा सवाल यह कि मोदी का भाषण क्या प्रदेश में असर छोड़ पाया है? सवाल नंबर दो, बीजेपी में नेताओं की एंट्री पर बवाल क्यों हो जाता है? ताजा मामला साबिर अली को लेकर है। कल ही साबिर अली बीजेपी में शामिल हुए थे। 24 घंटों में ही इतना ज्यादा बवाल बीजेपी के भीतर हो गया, बीजेपी के कई वरिष्ठ नेता नाराज हो गए, संघ की नाराजगी भी झेलनी पड़ी कि आखिरकार रविशंकर प्रसाद मीडिया के सामने आए और उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि साबिर अली की सदस्यता रद्द है। चुनावों के इतने नाजुक वक्त में बीजेपी ऐसे फैसले क्यों लेती है जिनसे उसे यू टर्न लेना पड़े? सवाल नंबर तीन, विरोध के बावजूद अकाली दल क्यों इनेलो के लिए प्रचार कर रहा है? और अगर यह सिलसिला यूं ही जारी रहा तो फिर गठबंधन के भविष्य का क्या होगा? जो शिकायत प्रदेश अध्यक्ष रामविलास शर्मा ने आलाकमान से की है, उस गठबंधन धर्म का क्या होगा? सवाल नंबर चार, क्या नेताओं के रोड शो जनता का मूड बदल पा रहे हैं? क्या नतीजों पर रोड शो कोई असर डालते हैं? तो इन सारे सवालों के जवाब हम तलाशेंगे अपने खास पैनल के साथ। अपने पैनल से हम आपका परिचय करा दें। हमारे साथ इंडियन नेशनल लोकदल के प्रवक्ता राजीव जेटली साहब हैं। जेटली साहब, बहुत स्वागत India News Haryana पर सर। हमारे साथ Jawahar Yadav जी हैं, आप प्रदेश प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी। हमारे साथ संजय ब्रह्मचारी जी हैं, आप आम आदमी पार्टी के नेता हैं। हमारे साथ Congress पार्टी से सतवीर डागर साहब हैं। डागर साहब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। संजय जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। हमने पहला सवाल ये उठाया है कि नरेंद्र मोदी की जो आज की चुनावी रैलियां हैं, क्या प्रदेश में वो असर छोड़ पा रही हैं? क्या वो जादू नरेंद्र मोदी का दिख रहा है जिसके बारे में बार बार दावा किया जा रहा है? सतवीर डागर साहब, आप प्रदेश में सत्ताधारी पार्टी हैं, केंद्र में भी आपकी सरकार चल रही है। आज हरियाणा में ही नरेंद्र मोदी अपनी हुंकार भर रहे थे। वो बार बार ये कह रहे थे कि जितना वो गुजरात को जानते हैं उतना ही हरियाणा को जानते हैं। उन्होंने कहा कि विकास के सिर्फ 10 सालों में दावे किए गए, विकास कहीं हुआ नहीं। उन्होंने कहा कि मैंने हरियाणा का नमक खाया है और अब उस नमक का कर्ज चुकाने का वक्त आ गया है। क्या मोदी का भाषण असर छोड़ पाया डागर साहब?
राजीव जी, मैं नहीं समझता कि मोदी जी का भाषण कोई हरियाणा में असर छोड़ पाएगा।
हम्म
अगर वाकई हरियाणा में बीजेपी इतनी मजबूत है तो क्यों ये उधार के उम्मीदवारों से चुनाव में आ रहे हैं?
ये बात सर पुरानी हो गई, ये तो पिछले एक हफ्ते से हम इसी पर चर्चा कर रहे हैं सर।
नहीं नहीं सर, देखिए पुरानी नहीं, चुनाव नहीं राजीव जी, मैं नहीं समझता जो आप कह रहे हैं कि उसका असर तो दिखेगा, क्योंकि आप फरीदाबाद में देखिए वहां पे पूरा विरोध है।
हम्म हम्म
जो अगर इतना ही मोदी जी का जादू है, जो पांच टिकटार्थी थे उनमें से कोई भी प्रचार के लिए नहीं निकल रहा।
हम्म हम्म
दूसरी बात, आप हरियाणा में मोदी जी की जादू की बात करते हैं, जहां हरियाणा के अंदर कहते थे Congress को केवल एक सीट मिलेगी, आज वहां पे पांच सीट आपके चैनल बता रहे हैं।
हम्म हम्म
तो ये बढ़ता हुआ डेली हमारा डे बाय डे हरियाणा में Congress का ग्राफ बढ़ रहा है और हम दस की दस सीटें जीतेंगे।
नहीं, आपका सर ग्राफ किस आधार पे बढ़ रहा है?
ये
आपने तो कोई बड़ी चुनावी रैली भी अभी नहीं की है, कोई ऐसा हम माहौल में भी परिवर्तन नहीं देख रहे हैं। चूंकि नरेंद्र मोदी आज हरियाणा में हुंकार भरने के लिए पहुंचे, इसलिए हम उनसे जुड़ा सवाल कर रहे हैं कि क्या मोदी का भाषण प्रदेश में माहौल बदल रहा है जिसके तमाम दावे किए जा रहे हैं, और आप सर वही पुरानी बात कह रहे हैं, उधार के उम्मीदवार पे दसियों बार हम डिस्कशन कर चुके हैं।
नहीं, मैं मोद हरि
क्या मोदी के भाषण, उनकी वाक्पटुता, उनका जोश इस लायक है कि वो उधार के उम्मीदवारों से भी चुनाव जीत जाए?
देखिए, जहां तक बुढ़ापा पेंशन है वहां चार सौ है, यहाँ हजार रुपये है।
हम्म हम्म
वहाँ हमारे जहाँ चौकीदार को आठ आठ हजार रुपये दिए जाते हैं, वहाँ ये चीज़ें नहीं है।
हम्म
हमारे यहाँ जो स्कूल के बच्चे हैं, नहीं सर, नहीं नहीं, हरियाणा मॉडल देखिए वो किस चीज़ में लेंगे,
डॉक्टर साहब ये चीजें बहुत पुरानी हो गई। अब लोग भ्रष्टाचार पर जवाब मांग रहे हैं, महंगाई पर जवाब मांग रहे हैं, भेदभाव पर जवाब मांग रहे हैं।
ये महंगाई कहाँ है बताइए।
ये बातें विज्ञापनों में अच्छी लगती हैं, सरकार ने कई बार इन बातों के विज्ञापन किए हैं।
सुनिए, अगर महंगाई राजीव जी महंगाई होती तो डेवलपमेंट कैसे होती बताइए आप।
जी जी हम्म यानी महंगाई है ही नहीं आपके मुताबिक।
नहीं, अगर महंगाई अगर बढ़ी है तो साथ साथ सारी कीमतें भी तो बढ़ी हैं, तो वेजेस भी बढ़े हैं।
हम्म
कहाँ तीन हजार मिलता था आज हरियाणा में इक्यासी सौ रुपये मिनिमम न्यूनतम दर है।
हम्म यानी आपके मुताबिक कोई लहर नहीं है और आज जो रैलियां हैं वो भी कोई कमाल नहीं कर पाए।
राजीव जी, लहर तो अब आपके सामने, आप कहते थे केवल एक सीट मिलेगी, आज आप पांच बता रहे हैं, तो अब लहर बताइए ना कहाँ किसकी रह रही है।
हम्म ठीक है सर, ठीक है। हम जरा संजय ब्रह्मचारी से पूछ लेते हैं, हम जवाहर यादव से एक साथ ही जवाब लेंगे। संजय जी, आप आम आदमी पार्टी के नेता हैं, मोदी की रैलियां क्या कुछ करंट छोड़ पा रही हैं, क्या चुनावी फिजा बदल पा रही हैं? ये जो आरोप लग रहा है कि साहब आपने उधार के उम्मीदवारों से चुनाव लड़ा है, आपके उधार के उम्मीदवार हैं, क्या मोदी, नरेंद्र मोदी के भाषणों में वो करंट है, वो जोश है जो उम्मीदवार किसी भी तरह के हों लेकिन नैया पार लगे?
India News Haryana, अपनी बोली अपना चैनल।